नमस्कार, पेश है Ballia LIVE स्पेशल, बलिया की गिरमिटिया बिटिया स्वास्ति। रंग लाई सिकंदरपुर की बिटिया की मशक्कत, Girmitiya Bhojpuri Mahotsav में कोलकाता में हुआ धमाल। कोलकाता के ठाकुरबाड़ी स्थित रथींद्र मंच पर रविवार को गिरमिटिया भोजपुरी महोत्सव का आयोजन किया गया। इस दौरान देश विदेश के मेहमानों ने एक दूसरे से मिलकर अपने विचार साझा किए। Girmitiya फाउंडेशन ने इस महोत्सव का आयोजन किया था। आपको यह जानकर हैरत होगी कि Girmitiya फाउंडेशन की मुख्य कर्ताधर्ता सिकंदरपुर की ही बिटिया स्वास्ति है। आइए पहले बताते हैं कौन है स्वास्ति। स्वास्ति बोले भीखा फिलहाल स्विट्जरलैंड के जिनेवा में रहती हैं। हालांकि उनका जन्म मॉरिशस में हुआ था। उन्हें यह तो पता था कि वह मूल रूप से भारतीय हैं, लेकिन भारत में कहाँ की रहने वाली है यह उन्हें नहीं पता था। विदेशों में बसे भारतीय जब किसी त्यौहार को मनाते थे और अपनी भाषा में बातें करते थे तो स्वास्ति खुद को उनसे कटा महसूस करती थी। उनके पूर्वज मॉरिशस से आए थे, जिन्हें गिरमिटिया के नाम से जाना जाता था। आखिरकार उन्होंने अपनी जड़ें तलाशने को ठानी। मॉरिशस के रिकॉर्ड खंगालने पर पता चला कि 1876 में उनका एक पूर्वज भारत से आया था। रिकॉर्ड में 14 वर्षीय उक्त पूर्वज का नाम भीखा लिखा था। पता भारत के आजमगढ़ का एक गांव था। इसके बाद स्वास्ति भारत के आजमगढ़ पहुंची और स्थानीय लोगों की मदद से वह जिलाधिकारी के पास पहुंच गई। जिलाधिकारी ने नक्शा दिखाकर उन्हें बताया कि उक्त गांव अब बलिया जिले में है। आखिरकार वह बलिया के सिकंदरपुर ब्लॉक स्थित अपने गांव देवहा पहुंच गई। स्वास्तिक कहती है कि अपनी मूल जड़ की मिट्टी को देखकर जो खुशी उन्हें हुई वह पहले कभी नहीं महसूस हुई। अब स्वास्ति न केवल अपने गांव बल्कि भोजपुरी को भी बढ़ावा देने की दिशा में कदम बढ़ा रही हैं। उन्होंने Girmitiya फाउंडेशन की स्थापना की। भारत में दिलीप कुमार गिरी के साथ मिलकर वह इस काम में जुट गई हैं। इसी के तहत 15 दिसंबर को यानी रविवार को फाउंडेशन की ओर से गिरमिटिया भोजपुरी महोत्सव व सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन कोलकाता के जोड़ासांको ठाकुरबाड़ी स्थित रथींद्र मंच पर किया गया। Girmitiya फाउंडेशन की ओर से आयोजित इस महोत्सव में एक करुण कथा नामक लघु फिल्म प्रदर्शित की गई। आपको बता दें कि अंग्रेजों के शासनकाल में बेहतर जिंदगी जीने का सपना दिखाकर हिंदुस्तान के लोगों को एक एग्रीमेंट के जरिए गन्ना की खेती के उद्देश्य से भारत से विदेश ले जाया गया। एग्रीमेंट का सही उच्चारण नहीं कर पाने वाले उसे गिरमिंट कहते थे। बाद में इस एग्रीमेंट के तहत विदेश जाने वाले लोगों को गिरमिटिया कहा जाने लगा।
गिरमिटिया मजदूर मॉरिशस, फिजी, गयाना, सूरीनाम, त्रिनिदाद और टोबैगो में भी पाए जाते हैं। उनमें ज़्यादातर लोग पूर्वांचल के थे, लिहाजा उनकी भाषा भोजपुरी थी। अब उन देशों में उनकी चौथी या पांचवी पीढ़ी है। समय के अंतराल में लोग अपनी जड़ों से कट भले ही गए थे, लेकिन अब लोग वापस अपनी माटी का रुख कर रहे हैं। इस काम में Girmitiya फाउंडेशन लोगों की मदद तो कर ही रही है, साथ में भोजपुरी के प्रचार प्रसार और भोजपुरिया साहित्य और संस्कृति के विकास में अपना योगदान भी दे रही है। इसका प्रमाण रथींद्र मंच पर आयोजित महोत्सव में देखने को मिला, जहां लोग एक दूसरे के साथ संवाद के साथ ही भोजपुरी गीतों पर झूम रहे थे। कार्यक्रम में मॉरिशस से आई स्वास्ति भोले भीखा, अशोक सिंह, जेपी सिंह, गंगा टीवी के क्रिएटिव हेड राजीव मिश्र, रमाशंकर गिरी, महुआ टीवी के अजीत आनंद और धर्मेंद्र विजय चौबे उपस्थित थे। वहीं नीदरलैंड से आए राजमोहन, भजन व गजल गायक सौरभ गिरी, लोक गायिका श्रद्धा व समृद्धि के अलावा तबला वादक अंजनी सिंह जैसी हस्तियां भी नजर आई। कार्यक्रम का संचालन विजय बहादुर सिंह ने किया। स्वास्ति कहती हैं, वह अपने गांव सिकंदरपुर के देवहा और अन्यंत्र भी एक टेक्निकल स्कूल खोलने की हसरत रखती हैं। धन्यवाद।